Hello friends, I am Sumitra and welcome to TET Manthan. तो डिस्कस करेंगे आज फिर से हम कुछ 15 प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को, और ये मैं आप लोगों के लिए एक अलग अलग साल का जो पेपर है वो आप लोगों के लिए लेकर आ रही हूँ। ये 2019 वाला है आपका, जिसके कि 15 हम पेडागॉजी के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और मैं आप लोगों को जो मैंने लास्ट उसमें वीडियो में कहा था और मैं हर वीडियो में कहती हूँ, वही मैं फिर से कहूँगी कि जिनको सिर्फ और सिर्फ आंसर्स जानने हैं ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है, ठीक है। उन लोगों के लिए दो मिनट की मैगी वाली वीडियो होती होगी। लेकिन मैं ये कहूँगी अगर आपको कॉन्सेप्ट को समझना है तो सिर्फ आंसर्स पर फोकस मत कीजिए, क्योंकि पेपर में आप एचटेट का पेपर उठा करके देख लीजिए, जिन्होंने सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को आंसर के फॉर्म में किया होगा ना, वो पेपर में नहीं आए हैं, ठीक है। जिन्होंने उसके कॉन्सेप्ट को समझा होगा वो पेपर आराम से करके आए हैं, उनको दिक्कत नहीं आई है, क्योंकि क्वेश्चन पूरी तरीके से घूमे हुए हैं। सीटेट माना कि ईजी आता है, लेकिन फिर भी आप लोगों को अगर एक क्वेश्चन करते हैं तो उसका कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए, ये आंसर है तो ये आंसर क्यों है ये पता होना चाहिए, ठीक है। ये मेरा मानना है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है और मैं उसी तरीके से डिस्कशन करती हूँ। तो आज भी हम करेंगे 15 क्वेश्चंस को अच्छे से डिस्कस करेंगे हम लोग। और इसके अलावा मैं ये कहूँगी वीडियो पसंद आती है तो आप ज़रूर इसको लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। और एक और चीज़ मैं कहूँगी कि आप बेल आइकन ज़रूर हिट कीजिए और ऑल नोटिफिकेशंस को प्रेस कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिल सके। अदरवाइज़ नोटिफिकेशन जो है यूट्यूब नहीं सेंड करता है, ठीक है। तो देख लेते हैं आज अपना डिस्कशन हम। ये हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आज के लिए, इसको देखते हैं हम। मैं खुद को हाइड फिलहाल नहीं कर रही हूँ एक बार के लिए, क्योंकि मुझे कुछ समझाना है आपको, ठीक है। क्या है आपका first question, which of the following letter have both horizontal and vertical lines of symmetry. इसमें से कौन सा लेटर है जिसके अंदर में आपका क्या है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल सिमेट्री बनती है। तो सिमेट्री का जो है मैं आप लोगों को ऑलरेडी करवा चुकी हूँ, जो मैराथन वाली क्लास है ना उसको आप देख सकते हैं, उसमें सिमेट्री करवाई है और बहुत सारे कॉन्सेप्ट और भी करवाए हैं, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट मैंने, ठीक है। तो सिमेट्री क्या होती है, जब आप किसी भी चीज़ को फोल्ड करते हैं तो वो एक दूसरे को ढक ले पूरी तरीके से, तो वो आपका सिमेट्री होता है, ठीक है। इसमें अगर देखेंगे तो आपका आंसर क्या रहने वाला है, ए नहीं होगा, सी नहीं होगा, वाई नहीं होगा, आंसर आपका एक्स रहेगा। और अब मैं आपको बताऊंगी कि एक्स आपका आंसर जो है वो क्यों रहेगा। देखिए ये मेरे पास में एक एक्स का वो है आपका, ठीक है, ये एक्स बना हुआ है। अगर आप इसको इस तरीके से फोल्ड करते हैं तो भी ये क्या करेगा, इसकी दोनों साइड्स एक दूसरे को ढक लेगी, ठीक है। और अगर आप इसको दूसरे तरीके से भी फोल्ड करते हैं, that means इस तरीके से फोल्ड किया हमने यहाँ से तब भी ढक लिया, और ऐसे हम इसको फोल्ड करेंगे तब भी ये ढक लेगा एक दूसरे को, ठीक है। और अगर हम इसको सेम दूसरे तरीके से फोल्ड करेंगे तब भी ये पूरी तरीके से ओवरलैप कर लेंगे इसकी साइड्स, ठीक है। तो ये आपका सिमेट्री होता है। जो भी लेटर आपका मतलब कि हॉरिजेंटली और वर्टिकली दोनों तरफ से अगर हम इसको इस तरीके से फोल्ड करते हैं और ये एक दूसरे को ढक लेते हैं, that means वो आपकी लाइन ऑफ सिमेट्री होती है। तो एक्स में होगी, ए में आप देखेंगे तो आप ऊपर से इसको जब फ्लैप करेंगे तो वो नहीं ढकेगा, ठीक है। इधर से करेंगे तो हो जाएगा। सी में भी सेम होगा, ऊपर से नीचे वाले में तो हो जाएगा, लेकिन इस तरीके से नहीं होगा। वाई में भी सेम चीज़ है, इस तरीके से हो जाएगा बट ऊपर से नीचे करेंगे तो नहीं होगा। तो दैट्स वाई आपका आंसर क्या रहेगा यहाँ पे, एक्स रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम क्या रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अब मैं हाइड कर लेती हूँ खुद को। आज मैंने क्वेश्चंस को थोड़ा अलग रखा है ताकि आप लोगों को सम दिखाई दे सके, कल दिखने की थोड़ी प्रॉब्लम थी कुछ स्टूडेंट्स को। नंबर 41 है आप लोगों के सामने कि a class third student perform multiplication of 16 into twenty five as follows. ठीक है, 16 इंटू ट्वेंटी फाइव को वो इस तरीके से कर रहा है कि उसने 16 को पहले 8 इंटू टू में आपका क्या कर लिया, तोड़ लिया, और 25 को उसने 5 इंटू फाइव में तोड़ लिया, और उसके बाद में 8 को 5 से मल्टीप्लाई कर दिया और 5 को 2 से मल्टीप्लाई कर दिया। उसको इस तरीके से करना जो है वो समझ में आया। तो ये जो है ये आपका कौन सा है मल्टीप्लिकेशन की कौन सी प्रॉपर्टी है, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है, एसोसिएटिव लॉ है, रिपीटेड लॉ है, या फिर आपका इनवर्स मल्टीप्लिकेशन लॉ है। तो ये आपका होता है एसोसिएटिव लॉ। ठीक है, जब भी आपका इस तरीके का क्वेश्चन होता है कि आपका 16 है यहाँ पे और उसको आपने ऐसे पार्ट्स में आपने तोड़ दिया और फिर उसके बाद में उसको आपने इस तरीके से किया है, तो ये आपका होता है एसोसिएटिव लॉ। ठीक है, एसोसिएटिव लॉ होता है। इसके अलावा तीनों चीज़ें और क्या है वो देखते हैं। तो देखिए ये होती हैं आपकी कुछ मल्टीप्लिकेशन और एडिशन की प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ठीक है, commutative property, associative property, identity property. ठीक है, कम्यूटेटिव होती है आपकी जब a प्लस बी और b प्लस ए आपका सेम हो। भाई दो में आप चार ऐड करो या चार में दो ऐड करो, आपका बराबर में सिक्स ही आना है। ठीक है, इसी तरीके से फोर इंटू थ्री करो या फिर थ्री इंटू मतलब थ्री इंटू फोर करो या फोर इंटू थ्री करो तो ट्वेल्व आएगा। ये होती है आपकी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। एक आती है associative property, when you add you can group the numbers in any combination. भाई किसी भी कॉम्बिनेशन में आप ग्रुप बना लो नंबर्स का। अब यहाँ पे ए प्लस में किया है, यहाँ पे आपका ब्रैकेट में है बी प्लस सी, इसको आप इस तरीके से ना करके ऐसे भी कर सकते हैं कि ए प्लस बी कर लिया और फिर उसके बाद में आपने सी को अलग से ऐड कर दिया। तो यहाँ पे वन इस तरीके से भी ऐड कर सकते हो आप, वन प्लस और ब्रैकेट में थ्री प्लस फोर कर लिया, या फिर आप थ्री को बाहर ले आओ और फोर को आप इस थ्री को ब्रैकेट में ले आओ, वन प्लस थ्री को, और फोर को आप बाहर ले जाओ। तो ये इस तरीके से भी हो सकता है। आइडेंटिटी में क्या होता है, अगर आप किसी भी चीज़ में ज़ीरो ऐड करते हो तो क्या होगा, उसका ज़ीरो हो जाएगा। A plus zero is equal to A हो गया, ए हो गया। ए इंटू वन अगर ऐड करते हो आप, product of one and and any number is the number. ठीक है, थ्री इंटू वन करोगे तो थ्री आएगा, मतलब किसी भी चीज़ को मल्टीप्लाई अगर वन से करोगे तो वो सेम नंबर आएगा। ठीक है, और ऐड करोगे ज़ीरो तो वो सेम नंबर आएगा। तो ये आइडेंटिटी प्रॉपर्टी होती है आपकी। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज़ होती हैं आपकी मल्टीप्लिकेशन की और एडिशन की, आपको समझ में आ गया होगा आई होप. ठीक है, और देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन हम अपना।
ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं हम अपना क्वेश्चन, इसका आंसर आपको समझ में आ गया होगा। 42 क्या है, how will you cater to the need of visually challenge student of your classroom in an inclusive school. ठीक है, इंक्लूसिव स्कूल में, समावेशी विद्यालय में जहाँ पे कि सभी बच्चे एक साथ पढ़ते हैं, समावेश करके पढ़ते हैं, उनमें आपका क्या है, क्लासरूम में विजुअली चैलेंज बच्चे जिनको दिखाई नहीं देता है उनके लिए आप क्या करेंगे, ये पूछा गया है। ठीक है, make them sit with high achievers, भाई उनको क्या करेंगे आप, जो बच्चे बहुत अच्छी उपलब्धि वाले हैं उनके साथ में बैठा देंगे, तब क्या हो जाएगा, क्या उनको दिखने लग जाएगा। Use alternative teaching learning method and resources, ठीक है, send them to special educator या फिर provide them extra time for practice. ना तो हम एक्स्ट्रा टाइम देते हैं ताकि भाई उनको अलग थलग फील हो, इसलिए हम एक्स्ट्रा टाइम थोड़ी ना देंगे उनको। Send them to special educator, नहीं अगर स्पेशल एजुकेटर के पास ही भेजना होता तो फिर इंक्लूसिव स्कूल किस बात का। ठीक है, हाई अचीवर्स के साथ में नहीं बैठाना, हमें क्या करना है, जो कुछ करना है एज अ टीचर हमें करना है, बच्चे के ऊपर चीज़ें नहीं थोपनी है हमें। ठीक है, अपनी जिम्मेदारियों से हाथ नहीं धोने हमें, हमें एज अ टीचर अपनी टीचिंग लर्निंग जो मेथड्स हैं उसमें ऑल्टरनेट करना है, उसके अंदर हमें क्या करना है, वैकल्पिक मेथड्स को प्रयोग करना है। विजुअली चैलेंज्ड बच्चा उसको ठीक से दिखाई नहीं देता है, ठीक है, सुनाई तो देता है ना, अगर उसको थोड़ा बहुत दिखाई देता है तो आप उसको फर्स्ट बेंच पे बैठा सकते हैं, कुछ थोड़ा सा आप क्या कर सकते हैं, लाउडली बोल सकते हैं उसके लिए, ताकि उसको चीज़ें सुन करके समझ में आ सके। तो जितना कुछ करना है हमें अपने टीचिंग लर्निंग मेथड्स में और अपने रिसोर्सेज के साथ में आपको आ, वो करना है, बच्चे के साथ में आपको कुछ भी गलत नहीं करना है कि भाई उसको आप स्पेशल एजुकेटर के पास भेज दो या कुछ भी ऐसा। ठीक है, तो टीचर करेगा जो कुछ करेगा, बच्चे की उसमें कमियाँ हम नहीं निकालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। नेक्स्ट है आपका वैन हाइले की थ्योरी से एक क्वेश्चन आपका हमेशा बन जाता है यहाँ से, और मैंने बहुत अच्छे से करवाई हुई है वैन हाइले की थ्योरी, आप ज़रूर जा करके चेक कीजिएगा। ठीक है, maths pedagogy की प्लेलिस्ट में आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, कहीं पर भी मतलब बिखरी हुई नहीं पड़ी चैनल पे, सारी चीज़ों की मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है। वैन हाइले थ्योरी जो है level refer to studies in the development of, ठीक है, ये जो है वैन हाइले की थ्योरी जो है स्तर जो है जिस विकास की अवस्थाओं को संकेत करते हैं वो क्या है आपकी। ठीक है, नंबर कॉन्सेप्ट है, प्लेस वैल्यू है, ज्योमेट्रिकल थिंकिंग है या फ्रैक्शन है। तो बिल्कुल आपका क्या है ये वैन हाइले की थ्योरी पूरी जो है आपकी ज्योमेट्रिकल थिंकिंग पे बेसिस है। वैन हाइले ने बताया है कि बच्चा जो है उम्र के किस किस पड़ाव पर, किस किस स्टेज पर उसके अंदर किस तरीके की ज्योमेट्रिकल थिंकिंग जो है वो आ जाती है, ये इन्होंने अपनी थ्योरी में बताया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी देख लेते हैं हम लोग क्या है, which one of the following sets are problem solving strategies in mathematics. ठीक है, मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटजीज क्या है आपकी, ट्रायल एरर, ड्राइंग और मेमोराइजेशन। देखो ट्रायल एरर, ड्राइंग तो दोनों चीज़ें मान सकते हैं चलो, लेकिन मेमोराइजेशन कभी भी नहीं होगा आपके, आपका जो आंसर होगा उसमें। ड्राइंग, वर्किंग बैक और रोट लर्निंग, रोट लर्निंग भी कभी नहीं होगा। रीजनिंग, यूजिंग वेरिएबल्स और लुक फॉर अ पैटर्न, ठीक है। मेमोराइजिंग, गेस एंड टेस्ट और ड्राइंग, मेमोराइजिंग फिर से आ गया यहाँ पे तो नहीं होगा। देखो यहाँ पे तो एलिमिनेट करके भी आपका आंसर निकल जाएगा।
अगर थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो तो। मतलब कि आपको रीजनिंग आपको बच्चे को आनी चाहिए प्रॉब्लम सॉल्विंग में, वेरिएबल्स का यूज़ कर सके वो, ठीक है, जैसे एक्स वाई ये सब हम वेरिएबल्स यूज़ करते हैं, और look for a patterns, patterns को देखना उसको आना चाहिए, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें हमारी मैथमेटिक्स की प्रॉब्लम सॉल्विंग स्ट्रेटजी में गिनी जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 51 क्वेश्चन। तो which of the following teaching learning resources is best suited to explain the concept of multiplication of two decimal numbers से 0.3 इंटू 0.2, ठीक है, इज इक्वल्स टू 0.06। इसको आपको दिखाना है अगर बच्चे को तो कौन सा एक बेस्ट मेथड रहेगा। टीएलएम की वीडियो मैं बना चुकी हूँ maths pedagogy की, उसका नाम है छोटा पैकेट बड़ा धमाका के नाम से आपको थंबनेल मिल जाएगा, और ये भी आपको मैथ्स की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, जाके चेक करिएगा आप ज़रूर। डाइंस ब्लॉक होगा, टेलर का अबेकस होगा, नंबर चार्ट होगा या ग्राफ पेपर होगा, ठीक है। तो इसमें आपका क्या रहेगा, मैंने आपको बताया भी था कि डेसिमल की जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है ना, वो बच्चे को आप ग्राफ पेपर के थ्रू सबसे बेहतर तरीके से समझा सकते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन की है, छोटा पैकेट बड़ा धमाका maths pedagogy, आप ज़रूर चेक करना। आज के लिए इसका आंसर फिलहाल रहेगा ग्राफ पेपर, ठीक है। जब भी आपको डेसिमल की प्रॉब्लम की बात हो तो ग्राफ पेपर आपका सबसे बेस्ट ऑप्शन रहेगा। As per the recommendation of NCF 2005 primary school mathematics curriculum should, देखो एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग मैथ्स क्या होना चाहिए ये भी हम पढ़ चुके हैं, तो इसका आंसर फटाफट से करेंगे। Relate to children's everyday experiences, वैसे तो सबसे बेस्ट ऑप्शन हमें यही मिल गया, फिर भी देख लेते हैं। फोकस ऑन प्रोसीजरल नॉलेज, कि कार्यविधिक ज्ञान पर केंद्रित होना चाहिए। Provide rigour in mathematic concept, यानी कि कठोरता देने वाला होना चाहिए, या prepare children for advanced mathematics, इनको एडवांस्ड मैथमेटिक के लिए तैयार करना है, बिल्कुल नहीं करना है। सबसे अच्छी चीज़ क्या है कि relate to children's everyday experiences, बच्चे को प्रतिदिन के अनुभवों से संबंधित होना चाहिए, उसको उसको पता होना चाहिए अगर वो शॉप पे कुछ सामान लेने के लिए जा रहा है उसका टोटल कितना हुआ है सारे सामान का, और वो जो है बकाया पैसे अच्छे से वापस लेकर के आ सके। उसको एवरीडे से रिलेटेड एक्सपीरियंसेस से हमें उसको मैथ्स सिखाना है, ठीक है, कोई उसको विद्वान नहीं बनाना है मैथ का। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग 53 number question, which of which of the following is not a characteristics of effective mathematics pedagogy, ठीक है, कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है इफेक्टिव मैथमेटिक पेडागॉजी के। ऑप्शन नंबर फर्स्ट है हमारा using various teaching learning strategies for a single concept, यानी एक ही संकल्पना के लिए विभिन्न शिक्षण अधिगमों का प्रयोग करना, ठीक बात है ये तो। Following strict time rules when introducing a new concept, भाई एक नई संकल्पना का परिचय देने के लिए समय के नियम का कठोरता से पालन करना चाहिए। Focusing pattern of students errors, ठीक है, कि भाई छात्रों की त्रुटियों के प्रतिरूपों पर केंद्रित होना चाहिए, ठीक बात है। Making connections with everyday experiences, ये भी ठीक बात है, ये भी ठीक बात है, ये भी ठीक बात है, बट नॉट पूछा गया है हमें यहाँ पर, ठीक है। तो following Strict time rule when introducing a new pattern. भाई एक आप एक नया पैटर्न इंट्रोड्यूस कर रहे हो तो आप उसके लिए बिल्कुल एक स्ट्रिक्ट टाइम रूल बना दो कि मुझे तो इस टाइम पीरियड में इसको फटाफट से बच्चों को पढ़ा देना है, ठीक है। तो ये वाली चीज़ नहीं होनी चाहिए। कई बार होता है ना आप लोगों के टीचर्स का सिलेबस रह जाता है और उसके बाद में वो क्या करते हैं, फटाफट से सिलेबस को खींचने के चक्कर में भाई इतने टाइम में मुझे ये सारे कॉन्सेप्ट करवा देने हैं बच्चे को, आए चाहे ना आए, वो वाली चीज़ हमें नहीं करनी है। तो ये आपका ऑप्शन जो है नॉट में आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट होगा which of the following is not an effective strategy to assess primary level students learning in mathematics. प्राथमिक स्तर पर विद्यार्थियों के गणित अधिगम का मूल्यांकन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रभावशाली योजना नहीं है। आप हमेशा क्वेश्चन पढ़ते टाइम इस स्तर को जरूर ध्यान रखें, ठीक है। तो आपको आंसर करने में आसानी होगी। छोटे-छोटे बच्चे हैं बेचारे, है ना, तो उनको देखना है, नॉट बोला गया है, कौन सी नहीं होनी चाहिए। Designing task to differentiate between rote memorisation and conceptual understanding, ऐसे कार्यों की अभिकल्पना की जाए जो यत्रवत रटने और संकल्पना समझ में अंतर किया जा सके, ठीक है। Analysing children's error to understand their reasoning, बच्चों की त्रुटियों को जानकर उनके तर्क का विश्लेषण किया जाना चाहिए, ये भी ठीक बात लग रही है भाई। Designing task which elicit more than one level of response, ऐसे कार्यों की अभिकल्पना की जाए जिनमें एक से अधिक स्तर के उत्तर प्राप्त हो सके, ठीक है। Using primarily group administrate task, मतलब मुख्यतः समूह संचालित कार्यों का प्रयोग किया जाना चाहिए, ठीक है। तो इसमें पूछा गया है कि नहीं होना चाहिए, नहीं में तो भाई ये वाला मुझे लग रहा है कि using primarily group administrate task, यानी कि मुख्यतः समूह संचालित कार्यों का प्रयोग किया जाना चाहिए। ये प्राइमरी क्लास के बच्चों के लिए अगर मूल्यांकन की बात की जाए तो एडमिनिस्ट्रेटेड जो टास्क होते हैं उसमें हम ध्यान नहीं देंगे, बल्कि बाकी चीज़ें जो है वो आपकी ठीक रहेंगी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या होगा। नेक्स्ट है आपका a teacher gives the following task to the student of class fourth, ठीक है। एक बच्चे को, क्लास फोर्थ के बच्चे को निम्नलिखित कार्य देता है कि अरेंज करो 25 tiles in all possible rectangular area, ठीक है, कि आप इन 25 टाइल्स को जो है एक रेक्टेंगुलर उसमें आपको करना है, सभी संभव आयताकार व्यू में व्यवस्थित करना है। 25 टाइल्स दी है बच्चों को। Which of the following mathematical concept can be addressed through this task, इससे वो कौन-कौन से मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट को जो है वो समझा सकेगा, ये बात यहाँ पे पूछी गई है आपसे, ठीक है। तो बताएंगे हम इसका आंसर क्या रहेगा। अगर हम बात करें ऑप्शंस की तो फर्स्ट ऑप्शन आपका क्या है, वॉल्यूम, एरिया और लेंथ। इसके बाद आता है एरिया फैक्टर और पैरामीटर, एरिया पैरामीटर वॉल्यूम या फिर एरिया वॉल्यूम और लेंथ। तो भाई देखो रेक्टेंगुलर वे में लगाना है उनको, ठीक है। तो वॉल्यूम वाला कट गया यहाँ पर, यहाँ फिर वॉल्यूम आ गया ये कट गया, यहाँ फिर वॉल्यूम आ गया ये कट गया। यहाँ हम क्या सिखा सकते हैं बच्चे को, एरिया, फैक्टर और पैरामीटर, ठीक है। तीनों चीज़ें हम इस वाली एक्टिविटी से बच्चे को समझा सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं identify the correct statement about the ability to conserve different physical quantity in measurement as proposed by पियाजे। पियाजे के प्रस्ताव के अनुसार माप में विभिन्न भौतिक राशियों के संरक्षण की योग्यता के विषय में सही कथन कौन सा है। पियाजे जो कहते हैं बच्चे के बारे में, तो यहाँ पे बात की जा रही है मेजरमेंट के उसमें कि वो क्या इनमें से सही है। ठीक है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट है conservation of weight is grasped before conservation of volume, कि बच्चा भार के संरक्षण की समझ आयतन के समझ से पहले आती है उसके अंदर में, या फिर conservation of volume is grasped before conservation of mass, यानी कि आयतन के संरक्षण की समझ जो है द्रव्यमान के संरक्षण से पहले आती है, या फिर भार के संरक्षण की समझ जो है संख्याओं के संरक्षण से पहले आती है, या लंबाई के संरक्षण की समझ संख्याओं के संरक्षण से पहले आती है। ठीक है, तो यहाँ पे संख्या वाली बात तो आप हटा ही दो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे मेजरमेंट की बात की जा रही है। तो मेजरमेंट में हम देखेंगे कि बच्चे में आप देखेंगे कि सबसे पहले conservation of weight is grasped before conservation of volume. हमेशा बच्चा भार के संरक्षण को पहले समझना स्टार्ट करता है स्टेजेस के अकॉर्डिंग, जैसे जैसे उसका विकास होता है ना, तो बच्चा हल्का भारी जो होगा ना उसको पहचानने सबसे पहले लग जाएगा, लेकिन वॉल्यूम में वो डिफरेंस बाद में करने लगता है। ठीक है, कि वॉल्यूम कितना है इसका, तभी तो बच्चा स्टार्टिंग में अगर उसको इस तरीके की ग्लास दे दी जाए कोई, ठीक है, एक लंबी ग्लास दी है और इस तरीके की कोई चौड़ी बर्तन दे दिया उसको, तो दोनों का क्या करता है वो सेम समझता है, तो उसके अंदर वो वॉल्यूम वाला कंसेप्ट नहीं डेवलप हुआ होता। लेकिन वेट बच्चा जो है बहुत जल्दी ग्रास्प कर लेता है कि ये हल्का है और ये भारी है। तो उसकी जो पहली स्टेज होगी आपकी तो क्या होगी, वेट पहले लेता है और वॉल्यूम बाद में समझने लगता है। ठीक है, आई होप कि समझ में आ गया होगा आप लोगों को। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग, Which of the following statements is correct regarding children coming to school from rural area in the context of mathematics? ठीक है, रूरल एरिया से जो बच्चे आते हैं उनके बारे में गणित के संदर्भ में ग्रामीण क्षेत्रों से विद्यालय में आने वाले बच्चों के लिए कौन सा कथन सही है? ठीक है भाई, हर कोई तो शहर से नहीं आता ना, ग्रामीण क्लास से भी बच्चे आते हैं, तो उनके मामले में क्या चीज़ सही है? They need not learn formal mathematics as it is of no use of them. भाई उनको विधिवत गणित सिखाने की कोई ज़रूरत नहीं क्योंकि ये काम नहीं आएगा उनको। ठीक है, they may have rich oral mathematical tradition and knowledge, उनके पास में मौखिक गणितीय परंपराओं और ज्ञान की प्रचुरता है। They do not know any mathematics, उन्हें कोई भी गणित का ज्ञान नहीं है, या फिर they have poor communication skill in mathematics. देखो इस तरीके की वाहियात बातें हम बच्चों के बारे में बिल्कुल नहीं करेंगे। जो भी बच्चों के बारे में इस तरीके की फालतू बात करे वो ऑप्शंस पहले ही हटा दो आप लोग। अब आपको ये लग रहा होगा कि भाई फॉर्मल उनको सिखाने की ज़रूरत नहीं क्योंकि उनके यूज़ में नहीं आएगी, बिल्कुल इस तरीके की बात नहीं करेंगे हम, बल्कि हम हमेशा जब भी बच्चे के पक्ष में कोई ऑप्शन दिखे ना आपको, जहाँ बच्चे की थोड़ी सी भी तारीफ हो रही हो, थोड़ी सी भी उसकी तरफ झुकाव हो, उस ऑप्शन की तरफ आप हमेशा जा सकते हैं कि उनके पास में ज़रूर वो गांव से आते होंगे, लेकिन उनके पास में फिर भी एक ओरल जो है मैथमेटिकल ट्रेडिशंस एंड नॉलेज जो है बच्चों के पास में एक मौखिक गणितीय परंपराओं और ज्ञान की प्रचुरता हो सकती है।
भाई बच्चे को आप देखते होंगे, आपकी मम्मियाँ वगैरह जो होती हैं वो मतलब लंबी चौड़ी आपके जो हिसाब किताब होते हैं ना वो बैठे बैठे ऐसे चुटकियों में कर देते हैं। हम कैलकुलेटर लेके बैठते हैं और हम, मेरी मम्मी जो है ना उनको मैं ये कह दूँ मम्मी इतना और इतना कैसे प्लस होएगा, तो हम कैलकुलेटर से करेंगे और वो फटाफट से कर देंगे, ठीक है, जबकि वो गाँव से है और वो मतलब इतनी पढ़ी लिखी भी नहीं है। तो ये क्या होगा, उनकी मौखिक जो गणितीय जो परंपराएं, जो उनकी एक ज्ञान है ना उनका, वो उनका बहुत स्ट्रांग है, तो इसलिए हम इस वाले ऑप्शन के साथ में जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका fiftieth question, which of the following statement does not reflect contemporary view of student error in mathematics, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विद्यार्थियों द्वारा गणित में की गई अशुद्धियों के समय सामयिक निरीक्षण पर प्रकाश नहीं डालता है? ये वाला नहीं, वही देखना है पेपर में ही, ठीक है। दे शुड बी ओवरलुक्ड, यानी कि उन्हें अनदेखा कर देना चाहिए। They are part of learning, they are a rich source of information, वे अधिगम का हिस्सा है और जानकारी प्राप्त करने का मूल्यवान स्रोत है। They can guide the teacher in planning her classes, वे अध्यापिका का उसकी कक्षाओं के योजना में मार्गदर्शन करने के लिए मतलब उसको, उसको आयोजना बनाने में तैयार करती है। तो बिल्कुल ठीक बात है, तीनों ऑप्शन बड़े ही अच्छे ऑप्शन हैं। बिल्कुल है कि बच्चा जो होता है एरर्स करता है तो वो आपका लर्निंग का एक पार्ट है, ठीक है भाई, बच्चा सीखेगा तो गलती करेगा ही, लेकिन उसको अनदेखा कर दिया जाना चाहिए ये बिल्कुल गलत बात है। अगर आप उसको अनदेखा कर देंगे तो आप बच्चे में सुधार कैसे करेंगे, अपनी टीचिंग लर्निंग जो आपका टीचिंग का जो प्लानिंग है उसमें सुधार कैसे करेंगे आप, ठीक है। तो वो तो बल्कि आपको एक खिड़की देता है बच्चे की उसमें कि भाई आप अपने, जहाँ भी आपकी मेथड में सुधार करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट देख लेते हैं, which of the following statement regarding mathematics is true. Mathematics के रिगार्डिंग जो है गणित के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? मैथमेटिक्स इज अ टूल, एक उपकरण है, ठीक है। Mathematics is a form of art, बिल्कुल ठीक बात है, एक प्रकार की कला है। मैथमेटिक्स इज अ लैंग्वेज, गणित एक भाषा है, बिल्कुल ठीक बात है, गणित की अपनी एक भाषा है एक्चुअल में, ठीक है। तो इसका ए, बी और सी जो है ऑप्शन आपका रहेगा, ऑप्शन नंबर फोर। तीनों ही चीज़ें जो है गणित के बारे में बिल्कुल ठीक बताई जा रही है यहाँ पे। तो ये हमारा आज का डिस्कशन था जिसमें कि हमने कुछ फिफ्टीन क्वेश्चंस को डिस्कस किया है और कोशिश रही है मेरी कि आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर आप अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में लाइक करें, लाइक करके बेल आइकन हिट करके ऑल नोटिफिकेशंस को ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि मेरा जो चैनल का एनालिटिक्स है वो मुझे ये दिखाता है कि सिर्फ और सिर्फ टू फिफ्टी सिक्स लोगों ने ही बेल नोटिफिकेशंस को प्रेस कर रखा है, ठीक है। तो आप लोगों के पास में नोटिफिकेशन नहीं जाएगी, इसलिए प्लीज़ बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके ऑल को आप ऑल नोटिफिकेशंस को क्लिक करके ज़रूर रखें। Thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.